नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। बिहार विधानसभा चुनाव के बीच मुंगेर फायरिंग को लेकर सियासत गर्म है। अगले दो फेज के चुनाव में बाकायदे वो मुद्दा बन रहा है, पहले भी मुद्दा रहा। वहाँ के एसपीडीएम को हटाया जा चुका है, निलंबित किया जा चुका है, नए एसपीडीएम तैनात कर दिए गए हैं। लेकिन उस दिन की हकीकत क्या है ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पा रही थी। मुंगेर की जो तत्कालीन एसपी लिपि सिंह हैं, जो JDU नेता आरसीपी सिंह की बेटी हैं, वो उनका कहना ये था कि भीड़ में शामिल असामाजिक तत्वों ने पहले पथराव और फायरिंग की, पुलिस को बचाव में फायरिंग करनी पड़ी और जो एक व्यक्ति की मौत हुई थी वो असामाजिक तत्वों की गोलीबारी से ही मौत हुई थी। लेकिन अब जो सबूत सामने आ रहे हैं वो कुछ और ही कहानी बयां कर रहे हैं। दरअसल CISF की भी मदद ली गई थी कानून व्यवस्था बनाए रखने में, माँ दुर्गा के मूर्ति विसर्जन के दौरान तैनाती की गई थी। CISF ने 26 अक्टूबर गोलीकांड की रिपोर्ट अपने मुख्यालय अपने वरिष्ठ अफसरों को भेजी है 27 अक्टूबर को, और इसमें साफ लिखा है कि मुंगेर कोतवाली थाना के आग्रह पर CISF की एक टुकड़ी को मूर्ति विसर्जन जुलूस की सुरक्षा के लिए स्कूल वाले कैंप से भेजा गया था। 26 अक्टूबर की रात ग्यारह बज के बीस मिनट पर CISF के 20 जवानों की टुकड़ी को तैनात किया गया। मुंगेर पुलिस ने इस बी, इन 20 जवानों को 10-10 जवानों के दो ग्रुपों में बांट दिया। एक ग्रुप को एसएसबी और बिहार पुलिस के जवानों के साथ मुंगेर के दीनदयाल उपाध्याय चौक पर तैनात किया गया और जब ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर श्रद्धालुओं और पुलिस के बीच विवाद शुरू हुआ, इसके बाद कुछ लोगों ने पुलिस और सुरक्षा बलों पर पत्थरबाजी शुरू कर दी। पथराव के दौरान मुंगेर पुलिस ने सबसे पहले हवाई फायरिंग की। फायरिंग के बाद भीड़ और ज़्यादा आक्रोशित हो गई और पथराव भी तेज हो गया। हालात को बेकाबू होते देख CISF के हेड कांस्टेबल एम गंगैया ने अपनी इंसास राइफल से तेरह राउंड गोली हवा में दागी। फायरिंग के बाद आक्रोशित लोगों की भीड़ तितर बितर हो गई। इसके बाद CISF, एसएसबी और लोकल पुलिस के जवान अपने कैंप में सुरक्षित लौट आए। बात साफ सी है, भीड़ जमा हुई, पहले किसी बात को लेकर के टकराव हुआ, भीड़ की तरफ से पथराव हुआ, हवाई फायरिंग बिहार पुलिस ने यानी मुंगेर पुलिस ने की, फिर जो है भीड़ बेकाबू हो गई, CISF के जवान ने फिर हवाई फायरिंग की। अब सवाल ये उठ रहा है कि फिर वहाँ की तत्कालीन एसपी लिपि सिंह ने ये क्यों कहा कि पहले भीड़ की तरफ से फायरिंग की गई? क्या तब तक उनके पास पूरे फैक्ट्स नहीं थे या उन्होंने झूठ बोला? और जिस व्यक्ति की मौत हुई अभी तक ये क्लियर नहीं है कि क्या वह असामाजिक तत्वों यानी कि भीड़ की गोली से मौत हुई या पुलिस की गोली से, इस पर भी प्रशासन खुल करके नहीं बोल रहा है। ये भी बात उतनी ही हकीकत है कि इसमें सात थानाध्यक्ष समेत बीस पुलिसकर्मी घायल हुए थे, यानी कि भीड़ की तरफ से पथराव किया गया और उसके बाद पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की। हाँ, पथराव की शुरुआत भीड़ की तरफ से हुई, पुलिस ने हवाई फायरिंग पहले की और उसके बाद जो है जब स्थिति और ज़्यादा बिगड़ने लगी तब CISF ने हवाई फायरिंग तेरह राउंड गोलियां दागी।
तो ये है उस घटना की हकीकत, क्योंकि CISF कहीं से इसमें पार्टी नहीं है, CISF की मदद ली गई थी। दो ग्रुपों में सुरक्षाकर्मियों की तैनाती की गई थी। एक ग्रुप दीनदयाल जो चौराहा है वहाँ पे तैनात था और उसी के आधार पे रिपोर्ट भेजी गई है। तो इस ये रिपोर्ट काफ़ी हद तक निष्पक्ष लगती है। देखते हैं फाइनल जब रिपोर्ट आती है तो क्या कहती है, लेकिन बात में दम लग रहा है। जैसे कोई अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।